हेलो एवरीवन, तो आपने थंबनेल में पढ़ लिया कि आज हम किस टॉपिक पर बात करने वाले हैं and I am bit serious right now, जो कि इस वीडियो के लिए मुझे होना चाहिए, तो उसी मोड में वीडियो बनाऊंगी। आगे क्या आपका college life का, अगर आप फर्स्ट ईयर में हो या फिर सेकेंड ईयर में हो तो आपका एक अच्छा खासा टाइम जो है वो निकल चुका है college life का। भले ही आप कॉलेज गए हो ना गए हो वो अलग बात है, बट now आप सेकेंड ईयर में आने वाले हो, आप सीनियर बनने वाले हो, आपके जूनियर्स आने वाले हैं, आगे का क्या सोचा है। कल मैंने Instagram, सॉरी आज ही मैंने इंस्टाग्राम पे एक स्टोरी डाली कि क्या आपको लगता है कि आप इस टाइम को प्रोडक्टिवली यूज़ कर रहे हो, एंड you won't believe कि 50% से ज़्यादा लोगों ने नो पे रिएक्ट किया। जी हाँ, मैं इंस्टाग्राम पे कई बार आपसे क्वेश्चंस पूछती रहती हूँ, कुछ रिप्लाईज शेयर करती हूँ, कुछ नहीं करती, बट उन सबको पढ़ती ज़रूर हूँ। तो यार आगे क्या सोचा है आपने? ऐसा नहीं है, don't be a cry baby कि सिचुएशन बहुत ज़्यादा वर्स्ट है, इस टाइम पढ़ने का मन नहीं करता या फिर अभी समझ में नहीं आ रहा, क्योंकि ये बस आपके साथ नहीं हो रहा, ये चीज़ सभी के साथ हो रहा है। अब किसी को मेरी इस बातों का बुरा लगे तो आप प्लीज़ ये वीडियो अभी बंद करके जा सकते हैं, क्योंकि मैं यही मानती हूँ कि अगर मेरे कोई जूनियर है तो वो मेरे भाई बहन है, और जैसे मैं उनसे बोलूँगी मैं वैसे ही इस वीडियो में बोलने वाली हूँ। तो कमेंट सेक्शन में आपको जो लिखना है आप वो लिख सकते हैं। तो ऐसा नहीं है कि ये सिचुएशन बस आपके साथ है, जितने भी फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर जितने भी college students हैं उन सभी के साथ यही सिचुएशन है। वो कोई कॉलेज नहीं गया, उन्होंने कुछ एक्सपोज़र नहीं देखा, किसी ने कुछ अटेंड नहीं किया, कोई वेबिनार वगैरह ही सब अटेंड कर रहे हैं, वही सारी चीज़ें हैं। बट आप इस टाइम को प्रोडक्टिवली कैसे यूज़ करोगे, आपको आगे क्या करना है, ये चीज़ आपको अभी डिसाइड करनी पड़ेगी। एंड आपका फर्स्ट ईयर आपका ये होता है कि जितने ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ों को एक्सप्लोर करो उतना अच्छा कि आपको आगे के लिए आइडिया रहेगा कि आप आगे क्या करना चाहते हो, क्या करना वाले हो। अगर आपका पहले से ये श्योर है कि आपको इस चीज़ में जॉब करनी है तो अपने सीवी को इन्हेंस करो। बहुत सारी स्किल्स बेस्ड मैंने वीडियो बना रखी हैं, या फिर किसी और की वीडियो देख के आप जानो कि आप कौन सी स्किल्स, कौन से कोर्सेज इस टाइम पे कर सकते हो। खाली मत बैठो, क्योंकि मुझे भी पता है आप ऑनलाइन क्लासेस में कितना पढ़ रहे हो और आपको भी पता है कि आप ऑनलाइन क्लासेस में कितना पढ़ रहे हो। बहुत सारे स्टार्टअप्स खुले हैं दिल्ली यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स के, इवन फर्स्ट ईयर से भी इस लॉकडाउन में। आपको पता है बहुत सारी चीज़ें करी हैं DU ने, DU के स्टूडेंट्स ने घर पे बैठे बैठे। आ, एक मैं एग्जांपल लूँगी, उन्होंने वो घर पे बैठे हुए तो ऑब्वियसली नहीं किया, बट DU के स्टूडेंट्स ही हैं वो, कि SRCC के students ऑक्सीजन प्लांट लगा रहे हैं। आपने वो न्यूज़ आर्टिकल नहीं पढ़ा तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आपको इंस्पायर करेगा, आपको मोटिवेट करेगा, ज़रूर पढ़ो, क्योंकि वो आपके ही हो सकता है एक साल बड़े हो, बट इतने भी बड़े नहीं हैं, आप उनसे इंस्पायर ज़रूर होंगे।
आप खुद देखो, अपने सीवी को इन्हेंस करो, वेबिनार्स अटेंड करो, सर्टिफिकेट्स को गैदर करो। सर्टिफिकेट्स ऐसे जो कि अपने आप में वैल्यू रखते हो। जी हाँ, अगर आप कोई भी इंटर्नशिप कर रहे हो तो वो एक फ्रूटफुल है या फिर बस वो एक ट्रैप है, वो चीज़ को देखना आपके लिए इम्पॉर्टेंट है, जिसके ऊपर भी मैंने एक वीडियो बना रखी है कि कौन सी इंटर्नशिप आपके करियर में आगे काम आएंगी और कौन सी इंटर्नशिप बस एक किसी और के लिए मज़दूरी करने जैसा है। तो इन चीज़ों का थोड़ा सा ध्यान रखो। एंड ये आपका फर्स्ट ईयर या फिर सेकेंड ईयर है तो यही टाइम है कि आप प्रोडक्टिवली चीज़ों को करो। And don't be a cry baby, बिल्कुल मत बनो, क्योंकि ऐसे ही टाइम में बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जो कि मोटिवेटेड हैं, प्रोडक्टिव हैं और वही हैं जो अच्छा पैकेज लेके जाते हैं या फिर अपना कुछ स्टार्टअप स्टार्ट करते हैं। सो यार I guess मैंने बहुत कुछ बोल दिया इस वीडियो में, अगर किसी को बुरा लगा हो तो I am really sorry. आज मैं थोड़ा सा सीरियस थी अपने करियर को लेके, तो मुझे लगा कि आप लोगों के साथ भी कुछ चीज़ शेयर कर दूँ। So thanks for watching and मुझे आपके कमेंट सेक्शन में जितने भी हेट कमेंट्स होंगे उनका उन्हें पढ़ने में भी बहुत इंटरेस्ट आता है, तो बिल्कुल भी आप जो भी लिखना चाहते हो आप लिख सकते हो। Thank you.